Gharon ka bigaad, सबसे पहले घरों में नमाज पढ़ना शुरू करो। छोटा बच्चा सात साल का हो जाए नमाज की हुक्म उसे दो, दस साल का हो जाए तुम्हारे बिस्तरों से उसे अलग सुलाओ और नमाज ना पढ़ने पर उसे मारो। किसे? दस साल के बच्चे को। यहाँ पचास साल का बुढ़ा नहीं पढ़ रहा, इसे क्या लेक मारना। अल्लाह के नबी बोले दस साल का बच्चा नमाज नहीं पढ़ा मारो। बड़े बड़े बुढ़े मियाँ बीवी भाई भाना चिच्चा कौन भी नहीं पढ़ रहे नमाज, कौन मारना इनको? अल्लाह मारता। अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं, अल्लाह की मार में आवाज नहीं, गैब से पड़ता। आती जब भागले को, मौल साहब ये मुसीबत, मौल साहब वो मुसीबत, मौल साहब ये परेशानी। घरों का माहौल तुम्हारा वैसा है। ऐ ईमान वालों, अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। छह नंबर आयत में अल्लाह बोल रहा तुम्हारे घर वाले को भी तुम्हें जहन्नम से बचो। आज हमें हराम का हमें भी खा रही, हमारे घर वाले को खला रही, जहन्नम से बचा रही नहीं हमें, जहन्नम में ढकल रही। मैं भी खा को जहन्नम में जातू, तुम्हें भी खा के मेरे साथ आओ। नेकियों के पहाड़ लेकर आएंगे, लेकिन अल्लाह क्या करेगा? फयजअलहुल्लाहु हबाअ मंसूरा, अल्लाह इनकी नेकियों को तराजू में रखकर तोले जाने से पहले फिजा में उड़ा के बिखेर के, जैसे धूल हमारी हथेली में रखो फूके तो उड़ को बिखर जाती ना, वैसा इनकी नेकियों को बर्बाद करके रख देगा अल्लाह ताला। क्यों? सहाबा ने पूछा क्यों? अल्लाह के नबी कहते दिन के उजाले में हलाल कामा करने वाले, रात के अंधेरे में अल्लाह की हलाल करदा चीजों को हराम करने वाले, दिन के उजाले में शरबत पीने वाले, रात के अंधेरे में शराब पीने वाले, दिन के उजाले में इस्लामी मैसेज भेज को दीन की खिदमत करने वाले, रात के अंधेरे में गंदे वेबसाइट देखने वाले, दिन के उजाले में हलाल औरतों से मिलने वाले, रात के अंधेरे में हराम औरतों से मिलने वाले, दिन के उजाले में हलाल कमाने वाले, रात के अंधेरे में हराम कमाने वाले। इन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम।
वक़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मौज़इन आखर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिऊ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़उनी वज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा ज़य्यन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए लायक व ज़ेबा है, जो दोनों जहां का पालनहार और परवरदिगार है। दरूद नाजिल हो सारे नबियों रसूलों पर, खुसूसन आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम दीनी और इस्लामी भाइयों, मेरी आवाज़ को सुनने वाली पर्दा नशी मेरी माँ और बहनों, मैं आपका भाई Mohammed Yaqoob Jamaei, ज़िला बल्हारी, कर्नाटक, आपके सामने घरों का बिगाड़ और इसका असबाब व इलाज इस उन्वान पर Quran Aur Hadees की रोशनी में लबकुशाई करने खड़ा हूँ। हमारे घरों के मुआशरे, हमारे घरों के माहौल बिगड़ने की वजह से हमको आज अपने घर को इस्लामी माहौल बनाने की ज़रूरत है। घर का माहौल क्यों बिगड़ता है? इस्लामी माहौल घर में बनाए रखने की खातिर ज़रूरत है कि घर के बड़े सुधरे रहें, घर के बड़े शरीयत के पाबंद रहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निगाह में जो रूल्स, जो उसूल्स पसंद है अल्लाह को, वो सिर्फ इस्लाम के उसूल पसंद है। इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन अल्लाह के पास काबिल कबूल सिर्फ इस्लाम की शक्ल में है। इस्लाम वो तमाम चीज़ें पसंद नहीं करता जो आज हमारे घर में चल रहे हैं। हमारे घरों में क्या है? बेपर्दगी है, इस्लाम इसे पसंद नहीं करता। हमारे घर में क्या है? टीवी है, नाच गाना चलता है, इस्लाम इसे पसंद नहीं करता। हमारे घर में क्या है?
दीन की तालीम नाम को भी नहीं, दुनिया की तालीम की बड़ी बड़ी डिग्रियां हैं। भाई दुनिया की तालीम पढ़ाओ, बेशक पढ़ाओ, डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, लायर बनाओ, दुनिया का बड़ा कोई दक्तूर बनाओ, डॉक्टरियत बनाओ, लेक्चर बनाओ, टीचर बनाओ, कौम मिल्लत का फ़ायदेमंद इंसान बनाओ, दुनियावी तालीम पढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दीन से कोरा मत बनाओ। इस्लामी माहौल नहीं हमारे घर में, नमाज नहीं हमारे घर में, जिसकी वजह से घर के माशरे माहौल बिगड़े हुए। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? अपने घरों को खबरस्तान मत बनाओ। ला तजअलू बुयूतकुम मकाबिरा, तुम अपने घरों को खबरस्तान मत बनाओ। हमारे घर खबरस्तान के खबरस्तान से बदतर हो गए। कब होती खबरस्तान? जिस घर में नमाज नहीं पढ़ी जाएगी वो घर खबरस्तान होगा। जिस घर में कुरान की तिलावत नहीं होगी वो घर खबरस्तान होगा। कुरान की तिलावत चलते रहना, नमाज पढ़ते रहना। मर्द बाने मस्जिद में नमाज पढ़ना, सुन्नतां घर में आको पढ़ना। मस्जिद में फ़र्ज़ पढ़ना, सुन्नतां घर में पढ़ना। हमारी औरतें वक्त वक्त पर नमाज पढ़ना, नहीं सीरियल चल रहा बाद में पढ़ती हमें, वो पढ़े तो पढ़े, नहीं पढ़े तो नहीं पढ़े। छोटा बच्चा है गोद में टॉयलेट कर लेता, कपड़े नापाक हो गए, जोहर भी चट, असर भी चट, मगरिब भी चट, ईशा भी चट। फजर को तो उठते नहीं हमें, नवाबजादे ढाई रट दस ग्यारह बजे उठने वाले हमें, फिर नमाज कौन पढ़ना? जिस घर में नमाज नहीं पढ़ी जाएगी शैतान उस घर में बसेरा कर लेते हैं। शैताना का अड्डा हमारा घर। सुकून आओ बोले तो कहां से आता? gharon ke bigaad, सबसे पहले घरों में नमाज पढ़ना शुरू करो। छोटा बच्चा सात साल का हो जाए नमाज की हुक्म उसे दो। दस साल का हो जाए तुम्हारे बिस्तरों से उसे अलग सुलाओ और नमाज ना पढ़ने पर उसे मारो। किसे? दस साल के बच्चे को। यहाँ पचास साल का बुढ़ा नहीं पढ़ रहा, इसे क्या लेक मारना? अल्लाह के नबी बोले दस साल का बच्चा नमाज नहीं पढ़ा मारो। बड़े बड़े बुढ़े मियाँ बीवी भाई भाना चिच्चा कौन भी नहीं पढ़ रहे नमाज, कौन मारना इनको? अल्लाह मारता। अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं, अल्लाह की मार में आवाज नहीं, गैब से पढ़ता। आतीन जब भागले को, मौल साहब ये मुसीबत, मौल साहब वो मुसीबत, मौल साहब ये परेशानी। घरों का माहौल तुम्हारा वैसा है।
एक फिल्म हमें क्या देख ले बैठती, वो गंदे सीन आने के बाद चैनल तक चेंज नहीं करते। अम्मा भी देख रही, भान भी देख रही, जवान बेटी भी देख रही, बच्चे भी देख रही। पहले हमारे बुजुर्ग या महफिल में बैठी, पहले बुढ़े आदमियाँ बड़े आदमियाँ, हमारे नाना हमारे दादा, जब उनकी जवानी में उन्होंने शादियां करते थे, एक औरत एक मर्द के बीच में क्या होता करने का भी मालूम नहीं रहता था उनको। ये बुढ़े आदमियों की बात बोल रहा हूं मैं, उनकी जवानी में शादियां होने के बाद शबे जुफाफा के लिए, सुहागरात के लिए दूल्हा दुल्हन को भेज दिए रूम में, मालूम ही नहीं क्या करना करने का उनको। लेकिन आज के जमाने का छोटे बच्चे को पूछो, अभी बालिग भी हुआ नहीं उन्हें, बच्चा कैसा पैदा होता, पेट में बच्चा कैसा टिकता, पूछो पूरा बोलता उन्हें। कहीं को ये ये टीवियों से, ये टेलीविजन से, ये मोबाइल से। हमारा घर, जिनके घरों में टीवियां नहीं, उनके घर में एंड्रॉइड फोन मुकम्मल घर का माहौल बिगाड़ दिया। हर घर की कहानी बोल रहा हूं मैं, हर घर की पिक्चर ये। आज हमारे बच्चों को देखो, जब तक हाथ में फोन नहीं देते बच्चा खाना नहीं खाता। उसे कार्टून डाल को देना, उन्हें क्या तो भी एक देखना, उसमें इधर देखते रहता, उधर अम्मा खिलाते रहना, नहीं का तो खाई नहीं जाता उसे। अच्छा वो खाने का रंदे, बाकी क्या औकात में अम्मा का फोन बाबा का फोन रहना हमेशा। बड़े बड़े आदमियों को चलाने नहीं आता फोन, आज बच्चे बच्चे चलाने आता। हमारे घर का मुआशरा माहौल बिगड़ने का असल सबब ये शैतानी अड्डे। भाई फोन गलत नहीं है भाई, टीवी गलत नहीं है भाई, उसका इस्तेमाल गलत है। हमारे घरों का माहौल पूरा बिगड़ गया, इससे सत्यानाश हो गया। घरों के नौजवान बिगड़ गए, लड़कियां बिगड़ गई, लड़के बिगड़ गए। हम क्या समझ रही, हमारी अम्मा हमारे भाना फुल सेफ्टी में है, हमारी बेटी हमारी बहन चार दीवारी में पर्दे में बहुत हिफाजत में है। क्या अभी हिफाजत में नहीं? पर्दा का नाम है बराए नाम पर्दा है। ये टिकटॉक, ये मुजरा, ये सुड़गाड़ आने के बाद पर्दे का नाम गुर्दे में बदल गया। पूरा पर्दा सत्यानाश हो गया हमारी माँ बेटी बहनों का। चार दीवारी के अंदर बैठ को चुने फिल्म सॉन्ग के ऊपर एक डायलॉग एक रिकॉर्ड कर को डाल डालती टिकटॉक में, मेकअप कर ले को। हमें क्या समझ रही, हमारी बेटी पर्दे में बैठी अंदर, हमारी बहन पर्दा कर रही, पूरी दुनिया देख रही उसका पर्दा। कहां है पर्दा? मेकअप कर ले को, सज ले को, धज ले को, एक यूट्यूब में अपना चैनल बना को क्या तो भी अपलोड करे। अब जितने व्यूअर्स आएंगे, जितने सब्सक्राइबर्स आएंगे, ऑटोमेटिक इसे पैसे आते रहेंगे। फहाशी का अड्डा बन गया ये फोन, फहाशी का अड्डा।
इतना ही नहीं, ब्लू फिल्में देखने की बीमारी हमारे नौजवान लड़के और लड़कियों को, गंदी फिल्में देखने की बीमारी। एक इंटरनेट पर कैमरा ऑन करो, सिर भी दिखाओ को, चेहरा दिखाओ को, खाली नीचे से उन्हें पूरा लंगा बदन दिखाती, वीडियो अपलोड करती, ऑटोमेटिक डालाना पड़ती इसके यूट्यूब में, इसके चैनल में आक, इसके अकाउंट को आको पड़ती। बदन सर नहीं मालूम हो रहा, बदन दिखा रही लंगा। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। आपको शायद ये सुनकर हैरानी होंगी, ये चल रहा मुआशरे में। हमारा घर सत्यानाश हो गया जब से ये ये यहूदी कल्चर, ये ईसाइयों का कल्चर, ये यहूद नसरानियों के फैशनेबल हमारे घर में आए, सत्यानाश हो गया। माशरे बिगड़े हुए माशरे को सुधारें कैसा? अल्लाह का डर लाओ अपने दिल में, अल्लाह का डर पैदा करो अपने दिल में, घर को इस्लामी माहौल बनाओ। मेरी माँ बेटी बहन, मेरे नौजवान साथियों, मेरी प्यारी बहनों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह की चंद बातें आपको बताऊंगा, अपने दिल में खौफ पैदा करो। तो मैं क्या समझ रही, बंद कमरे में चादर ओढ़ले को मैं गंदा देखना शुरू करा तो कौन भी देख रहा नहीं, मैं अकेला देखो एंजॉय कर रहा हूं। अरे कौन देखें दे नहीं देखें दे, मेरा मालिकुल मुल्क तुझे देख रहा बा, मेरा अल्लाह तुझे देख रहा रे नालायक, इतना भी तेरे दिल में डर नहीं। और अल्लाह इंसान को एक हद तक ढील देता, हद से ज्यादा इन्हें अय्याशी करना शुरू करता, हद से ज्यादा फहाशी करता। अल्लाह तबारक व तआला इसे इसी खौम में, उसी के घर में उसे जलील व खार कर को छोड़ डालता। अल्लाह की मार पड़ने से पहले, जिल्लत की लाठी तुम पर चलने से पहले सुधर जाओ, अपने गुनाहों से बाज आ जाओ, अपने बिगड़े हुए माशरे और घर को सुधार लो। मेरे नौजवान साथियों, मेरी प्यारी बहनों, कोई भी गुनाह तन्हाई में करने से पहले शरीयत की चार बातें याद रखो, चार बातें याद रखो। नंबर एक, अल्लाह ताला तुम्हारे दाएं बाएं दो फरिश्तों को मुकर्रर कर दिया, एक का नाम किरामन, दूसरे का नाम कातिबीन। सूरह अल-लैल के नौ दस ग्यारह नंबर आयत में इसका जिक्र मेरा रब करता। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्न अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून तफालून। हमने दो फरिश्ते तुम्हारे दाएं बाएं बिठा दिए, वो तमाम बातें नोट कर रहे हैं जो कुछ के तुम कर रहे हो, चाहे महफिल में हो, बंद कमरे में हो, तुम जहां जो कर रही फरिश्ते सब लिख रही। हमाम के अंदर हो या बाथरूम के अंदर हो, बेडरूम के अंदर हो या कॉलेज के अंदर हो, जंगल में हो या किसी लार्ज के रूम में हो, फरिश्ते साथ में रहती। याद रखो, ऐसा नको समझो हमारे अम्मा ने, हमारे बाबा ने, हमारे भाया ने, भाना ने, हमें अक्कले जाले को काले कामा कर ले रही रे। फरिश्ते साथ में हैं बा, तेरे साथ ही रे फरिश्ते। अल्लाह से डर, फरिश्ते नोट कर रही तेरा सब कुछ। नंबर एक, अल्लाह ताला के मुकर्ररा करदा फरिश्ते तुम्हारे साथ हैं, गुनाहों से बाज आ जाओ। नंबर दो, जिस जमीन पर खड़े होकर तुम गुनाह करते हो ना, ये जमीन कल कयामत के दिन तुम्हारे खिलाफ पोल खोल देगी। मेरे नौजवान साथियों, एक नंबर के नालायक के निकम्मे बन गए हम लोग। ना हम ना हमारे बाबा की इज्जत का ख्याल है, ना हम ना हमारे घर की इज्जत का ख्याल है, ना हम ना हमारी जमात की इज्जत का ख्याल है। अरे सारी चीजें छोड़ो, इस्लाम का तो भी ख्याल है तुम ना। बुरखा पहन ले को पार्का में जाग देखो, बुरखा पहन ले को हिंदुओं के साथ रंग रंगेलियां कर रही हमारी बहना। इस्लाम का तो भी ख्याल है तुम ना। तुम्हारे घर की इज्जत मट्टी में तो मिल को गई। जिस दिन तुम्हें अपने मोबाइल में किसी बॉयफ्रेंड के साथ चैटिंग करना शुरू करे, उसी दिन तुम्हारी इज्जत मट्टी में मिल को गई, घर की इज्जत गई, हाड़क गई। उन्हें क्या बोलता, मैं शादी करता हूं, मैं ये लाता हूं, तुझे वो करता हूं, उम्मीदां दिला को उसकी इज्जत लूट को, उसे आबाशन कर रहा था, उसे हमल नहीं टिकने के गोलियां दिलाता, हाड़क गई तुम्हारी इज्जत। इस्लाम के बारे में सोचे तुम्हें कब तो। नंबर दो, जिस पार्क में, जिस घर में, जिस तुम्हारे कमरे में, जिस लार्ज में, जिस जंगल में, जिस मुआशरे में बैठकर तुम गुनाह कर रहे ना, वो भी तो अल्लाह की धरती है, जमीन है। यह जमीन कल कयामत के दिन तुम्हारी पोल खोल के रख देगी। सूरह ज़िलज़ाल आयत नंबर चार, ज़िलज़ाल बोले तो इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, ये सूरत की चार नंबर आयत पढ़ो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बक औहा लहा। आज के दिन मेरा रब पूछेगा, ऐ जमीन तेरे ऊपर होने वाले तमाम गुनाहों की रिपोर्ट हमारे सामने बयान कर। वो जमीन डेट के साथ, year, month, day, time, minute, second, हर माहौल मुआशरे के साथ वो अल्लाह के सामने वो धरती तुम्हारी पोल खोल को रख डालती, याद रखो।
Gunah Karne Se Pahle वत्ता याद कर लो, जिस जमीन पर खड़ो को मैं हमारे बाबा की इज्जत सत्यानाश कर रहा हूं, वो जमीन कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला पूरी दुनिया वालों के सामने तुम्हारी इज्जत की धज्जियां उड़ा डालता। Gunah Karne Se Pahle बचो। दो हो गए। नंबर तीन, क़यामत के मैदान में अल्लाह जब नाम अमाल हाथ में देगा, कहेगा इक़रा किताबक व कफ़ा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा। ले पढ़, ये तेरा नाम अमाल है, ले पढ़, देख इसमें क्या अच्छा क्या बुरा, क्या करया क्या नहीं, सब देख ले। उन्हें देखता परेशान होता, बोलता अल्लाह मैं इतना सो भी नहीं करे अल्लाह, ये किरामन कातिबिन क्या क्या की लिख ले छोड़ी अल्लाह, मैं नहीं करा सो कामा भी बड़ा चढ़ा लिख ले छोड़ी अल्लाह, ऐसा नहीं करा तू ये सब भी नहीं, मैं नहीं करे अल्लाह, मैं नहीं करे सो सब भी लिख डाली फरिश्ते, ऐसा अच्छा अच्छा। तब अल्लाह क्या करता, सूरह यासीन 65 नंबर आयत, मेरे अल्लाह का कानून देखो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल-यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज के दिन तुम्हारे मुंह पर मोहर लगा दिया जाएगा, तुम्हारे हाथों को बोलने की कुव्वत अल्लाह अता करेगा, तुम्हारे पैरों को बोलने की ताकत मेरा रब दे देगा। ऐ मेरी बहन, ऐ मेरे भाई, जिन उंगलियों से तू फेसबुक चलाता ना, जिन उंगलियों से तू मैसेज फॉरवर्ड करता ना, जिन उंगलियों से तू गंदे वेबसाइट ओपन करता ना, जिस हाथ से तू फोन करता, जिस मुंह से तू बात करता, अल्लाह ताला ये हाथ, ये कान, ये पैर, ये उंगलियां चिल्ला चिल्ला कर तेरे खिलाफ गवाही देंगे। हाँ अल्लाह, इन्हें उसके साथ ऐसा करया, हाँ अल्लाह इन्हें फलां जगह फलां के साथ ऐसा किया। कौन गवाह देंगे? हमारे हाथ, हमारी उंगलियां, हमारे पैरा, हमारे काना। जब क्या करता मालूम इंसान है, चुप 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 मारता, अपने हाथों को मारता, मुंह मुछ लो रे, मुंह मुछ लो रे, तुम ना मोटे मोटे करने हलाल देखे नहीं हराम देखे नहीं, दुनिया में लुंडा करने का निंगल निंगल को मोटे मोटे करे, आज तुम्हें मेरे खिलाफ बोल रही, मुंह मुछो रे, मारता हाथां को। हाथां चुपके रहती क्या? अल्लाह का सुनती, अल्लाह का, क्योंकि अल्लाह इनका खालिक, इन हाथों का खालिक कौन? मेरा रब। मेरे रब के हुक्म से तुम्हारी पोल खोल कर रख दी जाएगी। मेरी बहन, मेरे भाई, गंदे काम करने से पहले, घर की इज्जत सत्यानाश करने से पहले अल्लाह का डर पैदा करो अपने दिलों में।
मुआशरे को, अपने घर के माहौल को बिगाड़ने से पहले अल्लाह का डर पैदा करो अपने दिलों में। तीन हो गए, किरामन कातिबीन तुम्हारी पोल खोलेंगे, नंबर एक। नंबर दो, जिस जमीन पर गुनाह कर रही वो जमीन तुम्हारे खिलाफ गवाही देगी। नंबर तीन, तुम्हारे हाथ, तुम्हारी उंगलियां, तुम्हारे पैर तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगे। नंबर चार, इन तमाम गवाहियों को अगर इंसान ठुकरा भी दे, अल्लाह कहेगा इन अल्लाह समीउम बसीर, इन अल्लाह समीउम बसीर, बेशक मेरा अल्लाह सुनने वाला और देखने वाला है। अल्लाह गवाह है तुम्हारे गुनाहों का, कोई देखे ना देखे अल्लाह देख रहा है, हर जगह देख रहा, हर हमेशा देख रहा। अल्लाह की निगाह से छपको तुम्हें कभी भी क्या भी नहीं कर सकते, इतना एक याद रख लो। बंद कमरे में, रात के अंधेरे में, समंदर के तल में क्या चल रहा करने का अर्श पर मुस्तवी होकर मेरा रब सब जानता। अल्लाह को ये लाइटिंग की जरूरत नहीं। अल्लाह तबारक व तआला पत्थर के अंदर रहने वाले कीड़े को गिजा देता, उसकी कैफियत जानता। अल्लाह हम ना छोड़ता, हमारी हर कैफियत जानता। अपने घर के माहौल को, मुआशरे को मत बिगाड़ो, अल्लाह का डर पैदा करो। Gunah Karne Se Pahle इतना याद कर लो। इब्ने माजा की एक हदीस है, हजरत सौबान हदीस के रावी हैं, वो बयान करते हैं, मैंने सुना नबी को यह फरमाते हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं, लअअलमन्ना अक़वामा, मैं जानता हूं मेरी उम्मत के उस कौम वालों को, यातूना यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन ये लोग आएंगे, बिहसनातिहिम बिमिस्लि तिहामा, ये अपने नेकियों को तिहामा पहाड़ जैसे लेकर आएंगे, नेकियों के पहाड़ लेकर आएंगे। लेकिन अल्लाह क्या करेगा, फयजअलहुल्लाहु हबाअ मंसूरा, अल्लाह इनकी नेकियों को तराजू में रखकर तोले जाने से पहले फिजा में उड़ा के बिखेर के, जैसे धूल हमारी हथेली में रखो फूके तो उड़ को बिखर जाती ना, वैसा इनकी नेकियों को बर्बाद करके रख देगा अल्लाह ताला। क्यों? सहाबा ने पूछा क्यों? अल्लाह के नबी कहते हैं, दिन के उजाले में हलाल कामा करने वाले, रात के अंधेरे में अल्लाह की हलाल करदा चीजों को हराम करने वाले, दिन के उजाले में शरबत पीने वाले, रात के अंधेरे में शराब पीने वाले, दिन के उजाले में इस्लामी मैसेज भेज को दीन की खिदमत करने वाले, रात के अंधेरे में गंदे वेबसाइट देखने वाले, दिन के उजाले में हलाल औरतों से मिलने वाले, रात के अंधेरे में हराम औरतों से मिलने वाले, दिन के उजाले में हलाल कमाने वाले, रात के अंधेरे में हराम कमाने वाले, ऐसे हराम खोरों की नेकियां तराजू में रखने से पहले बिखर को अल्लाह बर्बाद कर को सड़ डालता। अल्लाह का डर पैदा करो जी।
मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, आज हमारे घर में कैसा माहौल बन गया का तो एक दूसरे को बाता नहीं। उन्हें क्या कि बोलेगा तो इन्हें कड़क फिरता, इन्हें क्या कि बोलेगा तो उन्हें कड़क फिरता। एक ही घर में रहती भाया भाया, अम्मा भाना, लेकिन एक दूसरे को बात नहीं, एक दूसरे को बात नहीं। मोल साहब क्या करना, एक दूसरे को देखे तो होता नहीं। मोल साहब भाया भाया होता नहीं, भाना भाना होता नहीं। उन्हें क्या बोले तो इसे इन्हें शुरू करता, इन्हें क्या बोले तो उन्हें लड़ाई शुरू करता। कैसा होगा तुम्हारे घर का माहौल? सलामा कर ले जाती कब तो तुम्हें बैलांग घुसे सका घुस ले जाती डायरेक्ट सलाम कर ले जाओ जी। अल्लाह के नबी कहते जो आदमी सलाम के बिना घर में जाएगा शैतान उसके साथ घर में जाएगा। सलाम भी नहीं, कलाम भी नहीं। अल्लाह ताला कुरान में कहता है ला तदखुलू ला तदखुलू बुयूतकुम, ऐ ईमान वालो किसी के घर में दाखिल ना हो, हत्ता तस्तानिसु व तुसल्लिमु अला अहलिहा, अपने घर वालों को सलाम करो, इजाजत लो, इजाजत है तो अंदर जाओ। यहां तक कि तुम्हारे घर में तुम्हारी बहन रहंदे, तुम्हारी अम्मा रहंदे, अगर उन्होंने सो रहे हैं तीन औकात में दरवाजा खटखटा को सलाम कर को इजाजत लेके जाना। एक सूरज तुलू होने से पहले, दूसरा सूरज गुरूब होने के बाद, तीसरा जवाल के बाद खैलूला करने के औकात में। इन तीन औकात में हमारी अम्मा सो को रहती, हमारे भाना सो को रहती, सोने की हालत में उनका कपड़ा कैसा रहता मालूम नहीं, डायरेक्ट बैला घुसे से घुस जाती। सलाम करना, इशारा करना, दरवाजा खटखटाना, अगर उनके कपड़े बेपर्दगी से हैं तो उन्हें पर्दा कर लेती, अपने कपड़े दुरुस्त कर लेती, इजाजत लग जाना। एक तो सलाम नहीं सरका जाती हमें घर में, कैसा जाता इन्हें अकेला नहीं जाता, शैतान को साथ में लेके जाता। अल्लाह के नबी कहते हैं जो भी सलाम के बिना घर में जाएगा शैतान उसके साथ जाए। शैतान पुकार को बोलता रे इधर आओ रे, कहां है रे तुम्हें मेरे भाई, हाँ इधर आओ रे, हम ना घर कहाँ मिलता कि खाना कहाँ मिलता कि सोने जगह कहाँ मिलती कि तलाश रहे थे ना, ये घर मिला देख हमना, ये घर में सलाम नहीं सरका, हमें कैसा घुसती वैसा घुसिया हमारा भाई ने, चलो चलो यहां जाएंगे। उन्हें अकेला नहीं जाता, चार शैतान बुला ले जाता। इन्हें बड़ा भाई भी सलाम नहीं सका जा रहा, छोटा भाई भी सलाम नहीं सका जा रहा, तीसरा भाई भी सलाम, बाबा भी सलाम नहीं, अम्मा भी सलाम नहीं, भाना भी सलाम नहीं, सब जने चार चार शैताना को ले घर में बैठे तो एक दूसरे को हुएगा क्या? इन्हें क्या तो भी बोला तूने हुक्कत आता हुक की बार कहीं को उसके पीछे चार शैताना रहती। सलाम कर ले जाओ जी, सलाम को आम करो, सलाम को फैलाओ। अल्लाह ताला सलाम को फैलाने वालों पर सलामती नाजिल करता। जन्नत में जाने वालों की अलामत है यह सलाम को आम करना, मिस्किनों को खाना खिलाना, रात में तहज्जुद में उठको नमाज पढ़ना, जन्नतियों की अलामत है ये।
मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते, जो आदमी सलाम के बिना घर में जाएगा शैतान उसके साथ जाएगा। खाना जब वो खाने बैठेगा शैतान उसे बिस्मिल्लाह भुला देगा। शैतान खाए सका खाता, क्या खाए तो भी पेट को नहीं लगता, पीठ में से पीछे उतर ले चले आता। अब बोलते रहता ला अभी ला अभी ला अभी ला। अरे क्या लाना, एक निवाले को तो भी बिस्मिल्लाह बोल बा, बिस्मिल्लाह बोल, बरकत आती, पेट भरता। बिस्मिल्लाह नहीं बोले सब कुंडा भर लेता भर लेता, क्या खाए तो भी घर में के रोटियां खाली होती, इसका कुंडा नहीं भरता। घर में वैसा हो गया हमारे, बिस्मिल्लाह बोल को खा, एक ही एक रोटी से तेरा पेट भर जाता, अल्लाह वैसी बरकत देता। शैतान क्या करता, बिस्मिल्लाह भुलाता। रे हम देख डलिया कहते अच्छे डाले वो डाले पहले, वो डाले पहले, वो नल्ली तू डाले उन्हें डाल लेता, देख लेट करे उन्हें डाल लेता ना, काट ले नल्ली काट ले, यूं बोलते बोलते देखते देखते बिस्मिल्लाह बिसर ले खाता, क्या खाया तो भी पेट नहीं भरता। अब सोने जाता, सोने की दुआ भुला देता। खाने बैठे स्टंपो शैतान उसके साथ खाता, सोने गए स्टंपो शैतान उसके साथ सोता। बीवी से मिला तो भी दुआ नहीं पड़ता, बच्चे पैदा होती कैसे, शैतानी फितरत के बच्चे। मौलवी साहब अंग जान खाने आता, मौलवी साहब मेरा बच्चा क्या जिद्दी पैदा हुआ जी, बोले बात सुनता नहीं जी उन्हें, क्या पलटा पलटक जवाब देता, चड्डी पहनता नहीं जी उन्हें, कब भी लंगा रहता। देखो ये बीमारी कहां से आई रहती मालूम? अरे अल्लाह के बंदे, तू दुआ पढ़ ले सोया रहता तो, तू दुआ पढ़ को तेरी बीवी से मोहब्बत करे रहता तो आज इन्हें ऐसा चिदगा पैदा नहीं होता था। दुआ पढ़ना कौन से टाइम पर क्या पढ़ना वो पढ़ना पढ़े तो अल्हम्दुलिल्लाह नेक मुत्तकी परहेजगार औलाद देता। ये दुआ का तर्जुमा क्या मालूम? बड़े अब में वो दुआ मोहब्बत की दुआ, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबनी शैताना व जन्निबी शैताना मा रज़क़तना। नहीं आता लिख लो, इंग्लिश में, अरबी में, तेलुगु में, क्या क्या भी नहीं आता, पूरे अंगूठे छाप तुम्हें मोबाइल में रिकॉर्डिंग तो भी कर लो, सुनते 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 याद हो जाता। ये दुआ अल्लाह तेरे नाम से शुरू, अय अल्लाह हमारी मुलाकात में शैतान से बचा ले, शैतान के शर से बचा ले, और हमारी इस मोहब्बत के बदले में जो फल हमें औलाद की शक्ल में दे रहा उस औलाद को भी तू शैतान के ज़रर से बचा ले। ये दुआ का तर्जुमा। अगर वो दुआ तुम्हें पड़े रहते तो तुम्हारे घर में शैतानी फितरत के बच्चे पैदा नहीं होते थे। इसीलिए घर में घर में दाखिल होने की दुआ, सलाम कर को बैतुल खला में जाने की दुआ, सोने की दुआ, खाने की दुआ, सोकर उठने की दुआ, खाने के बाद की दुआ। अगर हमारे घर में हर दुआओं की पाबंदी करते रहेंगे इंशाअल्लाह हमारा घर इस्लामी माहौल बनेगा।
हमारे घर से शैतानी खसलतें ख़त्म हो जाएंगी। नमाज के औकात आए तो भी चैनल हाफ नहीं करते हमें, कितने बड़े शैताना का ना हमें। ऐसा सीन चलते रहता वो पिक्चर का, यानी तो कबड्डी का ऐसा सीन चलते रहता, क्रिकेट का लास्ट ओवर ऐसा चलते रहता, इन्हें जीतता कि उन्हें हारता की, ऐसा मुंह खोलने को सिर खुजाले बैठे रहता, गोया उन्हें जीते तो इसे उठा कब देता करना। नमाजान छोड़ ले को, खाना छोड़ ले को, यहां तक के बाथरूम को आया तो भी किले खाउत बैठे रहता, लास्ट बॉल को क्या मारता कि देखेंगे, सिक्स मारता कि आउट हो जाता कि। अरे तुझे कहीं होना रे वाह, उन्हें आउट होक मारता कि सिक्सा मार को सेंचुरी मारता, तुझे क्या होना, बाद में तू रिप्ले वो देख सकता मैच, जा उठ को जा, पहले नमाज पढ़ ले जा, खाना खा जा, पहले तेरा जरूरत पूरी कर ले, नहीं पहले देखना। अल्लाह अकबर। वो टीवी देखने के चक्कर में हम लोग चैनल तक नहीं बदलते। नमाज के औकात आती चले आती। अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, जिस घर में नाच गाने के आलात आम हो जाएंगे, क़यामत का इंतजार करना। ये नाच गाने के आलात घर घर में आ गए, जेब जेब में आ गए, मोबाइल मोबाइल में आ गए, डीटीएस कहते, डीजे बाजे कहते, ड्रम्स कहते, वूफर कहते, वो डबल म्यूजिक के कहते, हेडफोन कहते, ब्लूटूथ कहते। पहले वो क्या कि रेडियो आया, बाद में टेप रिकॉर्ड आया, बाद में वीसीपी आया, बाद में वीसीआर आया, ये तो, तो ये बड़े कैसेट आ, बाद में सीडी आए, डीवीडी आए, बाद में मेमोरी कार्ड आ गया। हे इतने मेमोरी कार्ड में सब भी आ जाता कहते। अब एंड्रॉइड फोन आ गया, six G B, sixty four G B, four G B RAM, sixty four, six G B RAM, one twenty eight G B, सब फोन में आ गया, सारी बुराइयां उसमें आ गई। अल्लाह अकबर। तुम्हारे घर में शैतान को बसेरा करोगे तो नहीं करते क्या? सोच को देखो, हमारे घर में नाच गाने चलते रहती, नमाजा नहीं चलते। हमारे घर में सुबह शाम म्यूजिक बजते रहती, कुरान की तिलावत नहीं होती। को शैतानी माहौल हमें बनाए सो एक नंबर के शैताना, हमें बड़े शैताना हमें बनाई जी। घर को इस्लामी माहौल बनाओ, घर का बिगाड़ निकालो, घर को इस्लामी माहौल से सुधारो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, क़यामत के मैदान में एक औरत जब जहन्नम में जाएगी, अपने साथ कई मर्दों को साथ में लेके जाती है, या अल्लाह इन्हें मेरा शोहर कभी मुझे नमाज के बारे में दावत नहीं दिया, या अल्लाह इन्हें मेरा बाप कभी मुझे नमाज सिखाया भी नहीं, पढ़ाया भी नहीं, बताया भी नहीं, ए अल्लाह इन्हें मेरा भाई कभी मुझे पर्दे की तलकीन नहीं कराया। एक औरत सवाल करती है, बाप होने के नाते अपने बच्चों की तरबियत सही करो, भाई होने के नाते अपनी बहन को पर्दा कराओ, शौहर होने के नाते अपनी बीवी को इस्लामी शिआर का पाबंद बना के रखो, वरना अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, हर जिम्मेदार को उसके जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। तुम बाप हो, तुम्हारे बच्चों के बारे में अल्लाह तुमसे पूछेगा। तुम शौहर हो, तुम्हारी बीवी के बारे में अल्लाह पूछेगा। तुम भाई हो, तुम्हारे बहनों के बारे में अल्लाह पूछेगा। क्या जवाब देंगे आप लोग? क्या जवाब देंगे आप लोग? आज हमारे गुनाहों की वजह से अल्लाह के अजाब उतर रहे हमारे ऊपर। गौर करें तुम्हें, अल्लाह के अजाब उतर रहे हमारे ऊपर हमारे गुनाहों की वजह से। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, लोगों के पांच किस्म के गुनाह ऐसे हैं जिनके अजाब अल्लाह पांच शक्ल में दुनिया ही में दे देता है। हमारे पांच गुनाह के पांच अजाब, वो पांच गुनाह कौन से हैं? नंबर एक, जो कौम अय्याशी फहाशी कबीरा गुनाहों का शिकार बनती है, अल्लाह तबारक व तआला जालिम हुक्मरानों को लाकर हमारे सरों पर बिठा देता है। फहाशी कबीरा गुनाह खुल्लम खुल्ला करती है हमें, शर्म भी महसूस नहीं करते हमें। सूद खाने में मुसलमाना, रिश्वत लेने में मुसलमाना, जिना करने में मुसलमाना, शराब पीने में मुसलमाना, किसी को धोखा देने में मुसलमाना, झूठ बोलने में मुसलमाना, हाँ? सारी बुराइयां मुसलमानों के अंदर। अल्लाह ताला बड़े बड़े जालिम हुक्मरानों को ला सिर पर नक्को बिठाओ बिठाओ बोले तो कहीं नहीं बिठाता। हमारे हाथों की करतूतें ये। नंबर दो, जो कौम जिना आम कर लेगी, मौत को कसरत से उस कौम में फैला देंगे। जो कौम कुरान हदीस को छोड़कर हमारे अम्मा करी सो, हमारे बाबा करे सो, हमारे नाना से चलने कारा सो, हमारे खानदान में चलने कारा सो, कहेगा एक एक महीने में के की दांग, मुहर्रम में झंडा की दांगते, रजब में कुंडा की दांगते, शाबान में वो अल्लाह मियाँ की बेसन कते, वो बुजुर्गां का मुर्दियां का ऊत कते, ये सब भी हमें बना लिए सो। इस्लाम में ये चूल्हा भी नहीं, ये हलवा भी नहीं, पूरी भी नहीं, ये कुंडा भी नहीं, झंडा भी नहीं इस्लाम में। पढ़ को देखो, मेरे बात उन लोगों को बहुत कड़वे लगते रहती हैं जो कुंडे बना बना खाते रहती हैं। कैसा बोल रही ना रे नो, हमारे मुंह के हलवे निकाल ले रही देख रहे नो। पढ़ को देख माँ, मेरी अम्मा, पढ़ को देख, अगर है तो बना ले खा। और वो महीने में कहीं खाना, मैं बोलता सो रजब के महीने में कहीं याद आती तुम ना कुंडे, बाकी के महीने में खा सकते नहीं क्या तुम ना कौन तो रोक रहा क्या? दुकान में गुड़ नहीं मिलता, शक्कर नहीं मिलती, फुटाने नहीं मिलते, लड्डुआ बना ले खाने, हर चीज मिलती नहीं, वो महीने में बना ले खाना, नहीं बनाना, नहीं बनाना है। नहीं मोल साहब, मुहर्रम में क्या चोंगे, अब यहाँ नंद्याल में क्या बोलती मालूम नहीं, हमारे कर्नाटक में चोंगे बोलती।
अब उन्हें बनाने वाला बना खाते रहता, उन्हें मुहर्रम में लेको पंजे लेके नाचते रहता, अंगार में कूदते रहता, आ गए आ गए पीर आंग में आ गए। वो क्या अभी आते नहीं, इसके आंग में शराब का नशा चढ़े रहता वैसा, आ गए आ गए धूम धूम मौला अली धूम मौला अली धूम बोले असद कूद डालता। यूट्यूब में निकाल को देखो कितने के जने लपट ले गिर को जल को हड़क जाग छोड़ी, क्या कहते पीरा कहते, अरे पीरा रे तो जल को जाती क्या रे, लेके लिया असद कूदता वापस आने चाहता नहीं, लपट ले गिरा असद जल को जाता हूं, इससे बोलती हैं क्या हे దేవుడు వచ్చాడు వచ్చాడు వచ్చాడు, हे పెద్దోడు దేవుడు కా ఎక్కడున్నారు ఇక్కడున్నారు, हे अंगार पे गिर को मारे పెద్దోడు దేవుడు, దేవుడు कहती जी से ये पूरे धोखा ये। अच्छा उन्हें नाचने वाला नाचता, करने वाला करता, इन्हें हमारा अम्मा चोंगे बना ले खाती, कई को पड़ोसियों के घर से चोंगिया की बास मारते रहती ना, इन्हें बना ले खाती। कई को खाना मुहर्रम में कई खाना नहीं मोल साहब, उन्होंने खा रही ना, उनको देखो हमना भी मुंह में पानी आ रहा, अंदर से अंतड़े हम बिलबिला ले रही, उसके हाथ से चोंगे। हमें मुहर्रम करते नहीं बा, हमें झंडे लेके नाचते नहीं बा, हमें जस्ट खाती बा, नहीं खाना माँ, दूसरे महीने में पका ले खाओ, वो महीने में पका ले खाना क्या नहीं खाना, दूसरे महीने में खाना। वत्ता तुम ना चोंगे खाना दिल बोला तो साल के दस महीने खाओ, मुहर्रम में नको खाओ। मुहर्रम में खाए तो देखा देखी चुल्ला फूकी, उनका देखा देखी हमें करे सरकार, नहीं करना। ये दो हो गए। नंबर तीन, अल्लाह के नबी ने फरमाया जो कौम नापतोल में कमी पेशी करेगी अल्लाह ताला इस कौम की बरकतें छीन लेगा, खैर और बरकत नाम की सत्यानाश कर देगा अल्लाह ताला। नंबर चार, जो कौम अहद शिकनी करेगी, वादा खिलाफी करेगी, अल्लाह तबारक व ताला इस कौम को इस कौम को बुरी बड़ी बुरी बीमारियों से दो चार करेगा। और जो कौम ज़कात अदा नहीं करेगी, आसमान से बारान रहमत उस कौम पर अल्लाह रोक लेगा। ये पांच किस्म के गुनाह, पांच किस्म के अजाबात हमारे ऊपर टूट पड़ी। सो पहले हमारे बाबा, हमारे दादा बुजुर्ग यहाँ बैठी, उन्होंने इलेक्शन के ज़माने में वोटा पेपर में सिक्का मार को पेपर मुदड़ को डब्बे में घुसड़ते थे, वोटा डालते थे। उस ज़माने में क्या अभी फोर ट्वेंटी कामा नहीं थे। हमें रिश्वत खाने शुरू करे, उन्हें वाई एस आर में खड़ा करते, इन्हें बीजेपी से खड़ा करते, उन्हें एक नोट देता, इन्हें दो नोट आन देता, भाई मैं खड़ी हूँ भाई मिंजोत डालना भाई कहता, अच्छी बात ले भाई तुझे डाल तो ला एक वोट के पाँच सौ रुपए ला। उन्हें बोलता भाई मैं खड़ी हूँ भाई मिंजोत डालना भाई ला ला तुझे डाल तो ला, तो हजार रुपए इधर मांग लेता। फिर इसे मालूम होता मैं पाँच सौ दिया था बेटा हजार दे रहा कहते, ए।
मैं पिंक नोट देता हूं गांधी बुड्ढे की, पिंक नोट कतो इंडिया की बड़ी नोट दो हजार रुपए दे तुम इंचा दाल का था। अच्छी बात ले बात तुझे डाल तू, तुझे कहाँ डालना डाल तुला, खड्डे में डाल तुला, बेटे ला पहले ला ले आसत मंग लिया था। अब दो जने कने पैसे खाए रहता, वोट किसी एक कले को देता और एक कले को धोखा देता। ये माहौल बन गया हमारा। ऐसे आदमियों को मैं सेल्फी नहीं बोलता, कुल्फी बोलता हूँ, कुल्फी। कहीं को बोले तो धूप लगने के बाद कुल्फी कैसा पिघल जाता, नोटा दिखने के बाद इसका ईमान वैसा पिघल चले आता। नोटा देख देख को ईमान बेच को खाता ही नहीं। लाओ जी हमें तुम ना डालती, लाओ जी ए इधर से भी लाओ जी। इलेक्शन के जमाने में ईमान बेच को खाती ना जी हमें, कैसे आदमियां जी हमें। अल्लाह अकबर। पहले हमारे सिरांग के ऊपर एनआरसी, सीएए ये सब भी कानून नहीं बना था, अब बन गया, इंडियन लॉ बन गया एनआरसी, सीएए। क्या ये इन मुसलमानों को, दलितों को इंडिया से निकाल को बाहर भगाओ, इनका वोटर आईडी काट लो, इनको वोटर देने का पावर नहीं। जब तक हमें अपना नेशनैलिटी, हमारा सिटीजनशिप, हमारा वोटिंग पावर हलाल तरीके से बगैर रिश्वत खाए देते थे, जब तक हम ना कौन क्या भी डराता नहीं था, हम ना क्या भी बोलता नहीं था। जब हम लोग हमारी नेशनैलिटी, हमारा इंडियन पावर, हमारा वोटिंग पावर हमें चंद सिक्कों के वास्ते बेच को, ईमान बेच को, इस्लाम बेच को, धोखा देखो, चार नोटा के वास्ते बेच को खाना शुरू करे। देखो अल्लाह एनआरसीसी के, एनआरसी सीएए के मुसीबत अल्लाह खड़ा कर डाला। तुम्हें बेचती, तुम्हारा वोटर आईडी का पावर बेचती, अल्लाह तुम्हारे पास से वोटर आईडी काट लेता। क्या करना अल्लाह के वास्ते अभी भी सुधरने का मौका है। ये इंडिया हमारे बाबा दादा के बेशुमार कुर्बानियां हैं। ये इंडिया हमारा देश है, अल्लाह का मुल्क है, ये किसी के बाप की जागीर नहीं है, कौन भी निकाल सकता नहीं हमना। लेकिन अभी भी सुधर जाओ, अभी भी सुधर जाओ, हराम का नक्को खाओ, हाथ नक्को लगाओ। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, जो आदमी अल्लाह से तकवा इख्तियार करेगा, हलाल रोजी कमाएगा, हलाल रोजी खिलाएगा, अल्लाह इसके लिए बरकतों के दसियों रास्ते ओपन कर देगा। वमन यत्तकिल्लाह, जो अल्लाह से डरेगा, यजअल लहू मखरजा, अल्लाह इसके लिए रास्ते हमवार कर देगा। कैसे जगह से? व मिन हैसु ला यहतसिब, तेरा गुमान भी नहीं रहेगा, ऐसी जगह से अल्लाह रास्ते देगा। लेकिन जो लोग हराम का खाएंगे, अपने जोरू बच्चों को हराम का खिलाएंगे, अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। याद रखना, ला तदखुलुल जन्नत मन गुज़िया बिल हराम, वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा जो हराम लुकमा खाएगा या अपने जोरू बच्चों को खिला को बड़ा पालेगा, अल्लाह जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु।
वल हिजारा। अल्लाह ताला सूरह तहरीम में बोलता, ऐ ईमान वालों, अपने आप को अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। छह नंबर आयत में अल्लाह बोल रहा, तुम्हारे घर वाले को भी तुम्हें जहन्नम से बचो। आज हमें हराम का हमें भी खा रही, हमारे घर वाले को खला रही, जहन्नम से बचा रहे नहीं हमें, जहन्नम में ढकल रही। मैं भी खा को जहन्नम में जाता हूं, तुम्हें भी खा के मेरे साथ आओ। तुम्हारे घर को इस्लामी माहौल बनाओ जी, हराम का हाथ लगाओ को जी। और क्या, एक दूसरे को देखे तो नहीं होता, बातें छोड़ने को फिरती हमें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे तिरमिजी की हदीस में बयान फरमाते हैं, अल्लाह ताला तीन किस्म के लोगों के न नमाज, न रोजा, न दुआ, न इबादत, ला यकबल अल्लाहु लहू सर्फन वला अदला, न फर्ज कबूल करेगा, न सुन्नत कबूल करेगा, न उसकी फर्ज इबादत कबूल, न सुन्नत इबादत कबूल, न नफिल इबादत कबूल, क्या भी कबूल करता नहीं अल्लाह। नमाज जब भी हम पढ़ते हैं, दुआ जब भी हम करते हैं, आसमानों में जाती वो। अल्लाह बोल रहा, अल्लाह के नबी फरमा रही, आसमान में तुम्हारी इबादत जाना तो दूर की बात, तुम्हारे सिर के एक बिलिश्त ऊपर भी नहीं जाती तुम्हारी इबादत, तुम्हारी दुआ। कौन इनो, कौन इनो बदनसीबा? तीन किस्म के बदनसीबा। नंबर एक, वो मुसलमान जो अपने भाई से बगैर उजुर के तीन दिन से ज्यादा बातें तर्क कर दे, तीन दिन से ज्यादा बातें नहीं करता। उन्हें क्या कि बोलिया कहते, इसे इरा पिता आया कहते, उन्हें नहीं बात कर रहा कहते, इन्हें भी नहीं बात करता कहते। ए उन्हें छोटा हुआ साला, उन्हें मुझे सलाम कर रहा नहीं, मैं क्या उसे सलाम करना, उन्हें मेरे सामने झुक रहा नहीं, मैं कहेगा उसका नहीं झुकना। ऐसे बात, ऐसे बात। अब ये इरा करी, इनकार करी, मुर्गी काटी गली गली फिरी कहते नहीं, वैसे इनके इनके इरा में इनके पीछे का कितना नुकसान हो रहा है। अल्लाह के पास तुम्हारी इबादत ही नहीं जा रही। तीन दिन क्या, तीन हफ्ते क्या, तीन महीने क्या, कितने के साल हो जाता, बात नहीं करते। सग्गे फुप्पू कहते, सग्गी खाला कहते, सग्गी भान कहते, भाई कहने वाला भान के घर को नहीं जाता, इनको उनको होता नहीं, बात नहीं। सग्गा भवनी कहते, सग्गा बड़ा भाई कहते, छोटे भाई को बड़े भाई को नहीं होता, उन्हें उनके घर को जाता नहीं, इन्हें उनके घर को जाता नहीं। अरे अल्लाह के बंदे, अल्लाह के पास तेरी इबादत तो भी कबूल कर ले बा, तेरी नमाज, तेरी दुआ, तेरी इबादत तो भी अल्लाह के पास जान दे। वत्ते के वास्ते तो भी जाक सलाम कर, वत्ते के वास्ते तो भी जाक बात कर। अपने घर के माहौल को एक दूसरे से खते ताल्लुक ना किया करो। अल्लाह के नबी कहते हैं, अल्लाह ताला उन लोगों की उम्र में, उनके माल में बरकतें देता है जो सिला रहमी करते हैं, रिश्तेदारी को जोड़ते हैं, एक दूसरे के गलत फहमियों को दूर करते हैं, एक दूसरे के मोहब्बत से मिलजुल के रहते हैं। रिश्तेदारियों को जोड़ने वाले के दो फायदे, माल में बरकत, उम्र में बरकत।
माल में बरकत, उम्र में बरकत। यह पहला आदमी, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से बात छोड़ने वाला, भाई हो को भाई से बात, भान हो को भान से बात छोड़ डाली, पहला हुआ। दूसरा, ऐसी औरत जिसे उसके शोहर ने मोहब्बत की दावत दी लेकिन औरत ने इनकार कर दिया, अल्लाह के नबी कहते हैं उसकी कोई इबादत उसके सिर के एक बिलिश्त ऊपर भी नहीं जाएगी, यहां तक के वो अपने शोहर को मना ले, अपने शोहर से माफी मांग ले, अपने शोहर का दिल जीत ले, तब तक अल्लाह उसकी कोई इबादत कबूल नहीं करता, ना फर्ज, ना सुन्नत, ना दुआ, ना इबादत। अगर उस रात उस औरत का इंतकाल हुआ तो उन्हें डायरेक्ट जहन्नम में जाती। ये मैं नहीं बोल रहा, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोली ये बात। तीसरा, ऐसा इमाम जिसे लोग पसंद नहीं करते, जालिम इमाम, अमीरुल मोमिनीन, खलीफतुल मुस्लिमीन, जबरदस्ती लोगों का इमाम बन को बैठ गया। मस्जिद के इमामान हमें ये अमीरुल मोमिनीन, वक्त का अमीर जो लोगों का जबरदस्ती हाकिम बना, लोगों का ख्याल नहीं करता, लोग इसे नापसंद करती, इसकी कोई इबादत अल्लाह आसमान में नहीं लेता। अल्लाह के नबी कहते हैं बुखारी मुस्लिम की रिवायत में, हर पीर हर जुमेरात लोगों के नाम अमाल अल्लाह के पास पहुंचाए जाते हैं। अल्लाह हर एक की मगफिरत करता है, लेकिन उन दो भाइयों की मगफिरत नहीं करता जो आपस में बात छोड़कर लड़ाई करके एक दूसरे से बिछड़े हैं। अल्लाह बोलता फरिश्तों को, मेरे दो बंदों के बीच में सुलह हो जाए, मैं इनकी मगफिरत कर दूं, इनको मोहलत दो और मोहलत दो, आपस में सुलह कर लें। अल्लाह ताला क्या बोलता, इन्नमल मुमिनून इख्वा, मोमिन आपस में भाया भाया, फअस्लिहू बैन अखवैकुम, अपने आपस के मसाइल को सुलह के जरिए एक दूसरे में बैठकर सुलह सफाई कर लो, मिल लो, बात कर लो। गली गली में बात आनी, ये घर वाले वो घर वाले के बच्चे को क्या की बोले कहते, क्या कि छोटे लड़िया हुए कहते, बच्चा क्या कि खिलौना उठा ले वहां आया कहते, उनकी मुर्गी इनके घर में अंडा दी कहते, उन्होंने आमले बड़ा बांड बना ले खाए कहते, वत्या झगड़ा, मुर्गी के अंडे का झगड़ा, उन्होंने उनको बात करते नहीं, उन्होंने उनको बात करते नहीं, कहीं का जी है। छोटे बच्चे से बड़े आदमी लड़िया। अल्लाह अकबर, आपस में सुलह कर लो, अल्लाह के पास मगफिरत होती तुम्हारी। और आखिरत की फिक्र करो, मौत की फिक्र करो, क़यामत की फिक्र करो, जहन्नम की फिक्र करो, जिसमें हम ना एक ना एक दिन खबर में सुलाया जाएगा, क़यामत में पेश किया जाएगा। जहन्नम से बचने की फिक्र करो।
आज हमारे पास कितने नेकियां हैं जी, कितने नेकियां हैं कहाँ दिखाओ, कहाँ तुम्हें तुम्हारे नेकियां दिखाओ, कहाँ तुम्हें नेकियां दिखाओ भाई, कितने हैं नेकियां तुम्हारे पास। आज हमें टूटे फूटे नेकियां रख ले को यत्ता अकड़ रही, ना नमाज फजर पढ़ती, ना ढंग से नमाज जमात के साथ पढ़ती, ना जबान पर हमारी सच्चाई है, ना पेट में हलाल लुकमा है, ना हमारे घर के माहौल में इस्लामी माहौल है, यत्ता अकड़ ले फिरती। सहाबा को देखो जी, सहाबा को देखो जी, रात दिन नमाज़ां पढ़ने वाले, रात दिन कुरान पढ़ने वाले, जिक्र करने वाले, अल्लाह के दीन की दावत का काम करने वाले, अल्लाह के नबी के साथ इस्लाम के हर जंगों में शरीक होकर अपनी जान की बाजी लगाने वाले, ऐसे सहाबा को देखो जी, सहाबा को देखो जी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौत का वक्त आया, रो रहे अबू हुरैरा, क्या बोलने को, मेरा सफर लंबा है खबर का, क़यामत का, लेकिन नेकियों का तोशा मेरे पास बहुत छोटा है, मुझे नहीं मालूम अल्लाह मेरे साथ क्या करता की। कौन बोल रही है? अबू हुरैरा। ये वो सहाबी जिनकी सबसे ज्यादा हदीसें नकल हैं हदीस की किताबों में, दीन की खिदमत करने वाले। अबू हुरैरा वो सहाबी जो बोलते थे अंसार अंसार मार्केट में खजूरों के बाग में होते थे, मुहाजिर मार्केट में तिजारत करते थे। अबू हुरैरा नबी के दरबार में बैठ के हदीसें सीखा करता था। ऐसे अबू हुरैरा मौत के वक्त बोल रही, मेरा क्या होता कि मेरे पास नेकियों का तोशा कम है, आखिरत का सफर लंबा है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अमर इब्नुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कौन इनो? फातिह मिस्र, मिस्र के फतह करने वाले, इनकी मौत का वक्त आया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अमर इब्नुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौत का वक्त आया। अब्दुल्ला इब्ने अमर इब्नुल आस रो रहे, अपने बच्चों को बुला के बोल रहे, मेरे प्यारे बच्चों एक बात याद रखो, बड़े बड़े जंगा लड़े वाले इनो, मिस्र फतह करे वाले इनो, अल्लाह के नबी की मैयत में रहे वाले इनो, अपने बच्चों को बुला को बोल रही, मेरे प्यारे बच्चों मैंने अपनी जिंदगी के तीन दौर देखे हैं, तीन दौर मैंने देखे हैं। पहला दौर कुफ्र का दौर, मैं काफिर था उस जमाने में, अगर मरता सीधे जहन्नम में जाता, लेकिन मेरे अल्लाह ने मेरे कुफ्र के जमाने में मुझे मौत नहीं दिया। मेरी जिंदगी का पहला दौर वो। दूसरा दौर मेरे नबी का दौर, नबी आए, इस्लाम पेश करे, मैं इस्लाम में आया, इस्लाम कबूल कर लिया, उनके साथ बैठे उठे, नमाज़ां पढ़ा, इबादतें करे, जंगा लड़ा। काश मेरे नबी के जमाने में किसी जंग में शहीद होता, मैं जन्नत में जाने की उम्मीद करता, लेकिन मेरे नबी चले गए, मैं बच गया।
मेरी जिंदगी का दूसरा बड़ा सुनहरा दौर, अब मेरी जिंदगी का तीसरा दौर, नबी के जमाने के बाद का दौर, लड़ाई झगड़ों का दौर। मुझे मालूम नहीं मेरे बच्चों, मैं बिस्तर मर्ग पर सोया हूं, मरने जा रहा हूं, मुझे मालूम नहीं अब तेरे बाप को अल्लाह जन्नत में डालता कि जहन्नम में डालता कि। मेरे बच्चों, अगर मैं मर जाऊं, अगर मैं मर जाऊं, मुझे लग जा को खबर में दफन कर को मेरी खबर पर खड़े होकर इतनी देर तक दुआएं करना, इतनी देर तक दुआएं करना, जितनी देर जितनी देर एक ऊंट को नहर करके नीचे लिड़ा के ज़बा करके उसकी चमड़ी उतार के उसके गोश्त के टुकड़े टुकड़े करके गरीबों में बांटने में जितने वक्त लगता है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, मुझे दफन करने के बाद मेरे ईमान की साबित कदमी के लिए उतनी देर तक तुम मेरे हक में दुआ करना। एक बाप वसीयत कर रहा, कौन? सहाबी रसूल। हम ना है, हम ना है फिक्र रखती तो भी आखिरत की, हम ना है क्या जी? कहाँ है फिक्र? दुनिया की फिक्र है, दौलत की फिक्र है, पैसे क्यों कमाना उसकी फिक्र है। हमना नेकियों की फिक्र नहीं, आखिरत की फिक्र नहीं। अगर तुम्हारे घर में तुम्हारी अम्मा को तुम्हें क्या तो भी बुरा भला बोले रहे तो अल्लाह के वास्ते तुम्हारी मौत आने से पहले जाकर अम्मा से माफी मांग लो, तुम्हारे बाबा से जाकर माफी मांग लो, तुम्हारी बहन के ऊपर हाथ उठाए रहे तो तुम्हारी मौत आने से पहले माफी मांग लो। क्या अभी बिगड़ता नहीं तुम्हारा? अपने घर को इस्लामी माहौल बनाओ, मिलजुल कर मोहब्बत से रहो। है मैं कैसा यह करना, माँ बाप तुम्हारे लिए अनमोल तोहफा। दुनिया की हर चीज पैसों से मिल जाती, माँ बाप नहीं मिलते, माँ बाप नहीं मिलते, याद रखो। अल्लाह कहता है रिजल रब्बी फी रिजल वालिदैन व सखत रब्बी फी सखतल वालिदैन। फर्श पर माँ बाप राजी तो अर्श वाला अल्लाह राजी, अगर फर्श पर माँ बाप नाराज तो अर्श वाला अल्लाह भी नाराज। पहले माँ बाप को खुश रख बा, माँ बाप को मुंह कैसा का गालियां देता, माँ बाप को क्यों मिले हूं बातें करता। अरे कल परसों मिले सो सास ससुरिया को यहां बिठा लेता सिर के ऊपर, अम्मा बाबा पैदा कर को पाल को इसका हंगना मुतना धुला को बड़ा करे, अम्मा को भी केयर करता नहीं, बाबा को भी केयर करता नहीं। अपने बच्चों को दीनदार बनाओ, हाफिज कुरान बनाओ, आलिम दीन बनाओ। ये बात मैं कहीं बोलता मालूम, ये बात मैं क्यों बोलता हूं? आज जाकर देखो बड़े बड़े सिटिया में, हैदराबाद में, तुम्हारे विजयवाड़ा में, या तुम्हारे बड़े बड़े बेंगलुरु में, मुंबई में, कलकत्ता में, बड़े बड़े इंडिया के कैपिटल सिटीज में जाकर देखो, old age home, old age home, बुड्ढों का एक हॉस्टल बना हुआ है।
वहां जाको देखो, कभी जाको उनके पास एक घंटा बैठ कर आओ, तुम्हारा कलीजा फट जाता। वो बुढ़े अपने पोतरदा को खिलाने के वास्ते, अपने नवासियों को खिलाने के वास्ते, अपने घर में बैठ को चार बोल बोलने के वास्ते तरस रही, लेकिन बच्चे लग जाकर उनको सड़दालिन ओल्ड एज होम में। जाओ जी बाबा, हमारे पास टाइम नहीं, तुम ना पाले बैठने जाओ, तुम ना पैसे होना नहीं, बेच तुम महीना महीना। अरे दीवाने, तेरे पैसे की जरूरत नहीं रही उनको, तेरी मोहब्बत की जरूरत है, तेरे सहारे की जरूरत है, तेरी खिदमत की जरूरत है। माँ बाप, माँ बाप की खिदमत करने वाला जन्नत में जाएगा, माँ बाप की रुसवा कर को नाफरमानी करने वाला जहन्नम में जाएगा। अल्लाह उसके नाम अमल बर्बाद कर को रख डालेगा। ओल्ड एज होम में किसके माँ बाप? लायरों के माँ बाप, टीचरों के माँ बाप, इंजीनियरों के माँ बाप, बड़े बड़े दुनिया के डिग्री वाले के माँ बाप मिलेंगे आपको ओल्ड एज होम में। लेकिन लेकिन इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह, ये मेरा दावा है, मेरा चैलेंज है, पूरे इंडिया के पूरे ओल्ड एज होम में जाको तलाश लो, एक हाफिज कुरान का माँ बाप आपको वहां नहीं मिलेंगे, एक आलिम दीन के माँ बाप आपको किसी ओल्ड एज होम में नहीं मिलेंगे। क्यों? मदरसे में वो सिखाया जाता है कि तेरी माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, तेरा बाप जन्नत के आठ दरवाजों में से दरमियान का दरवाजा है। वो सिखाया जाता है। माँ बाप क्या कदर होती, क्या इज्जत होती, क्या मोहब्बत होती, वो जानता हाफिज करने वाला, आलिम करने वाला। मैं ये नहीं बोलता तुम्हारे बच्चों को दुनिया के डिग्रियां नको पढ़ाओ, खाली आलिमा बनाओ, बनाओ डिग्री पढ़ाओ, लेकिन इल्म वाला, दीन का इल्म से कोरा नको करो उसे, दीन का इल्म सिखाओ उसे, तब उन्हें माँ बाप की कदर जानता। और तुम्हारे घर में तुम्हारे अम्मा पो, तुम्हारे बाबा पो, तुम्हारे भाना पो, भाया पो कभी गालियां दिए रहे तो, पकड़ मारे रहे तो, क्या तो भी ऊंच नीच बोले रहे तो, माफी मांग लो जी। कहीं को कहीं माफी मांगना, मैं कहीं माफी मांगना, अरे माफी मांगे छोटा नहीं होता, तू छोटा नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा हज्जतुल विदा में सारे सहाबा को ये ऐलान करके बयान कर रहे हैं, मेरे सहाबा, मैंने अल्लाह के पैगाम को तुम्हारे तक अमानतदारी से पहुंचा दिया, क्या तुम अल्लाह के पास गवाही दोगे? हाँ मैं ऐ अल्लाह के नबी, हम गवाही देंगे, आपने अल्लाह के पैगाम को हम तक पहुंचा दिया। अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाह तू गवाह रहना, मैं तेरे पैगाम को अमानतदारी से पहुंचा दिया, अल्लाह तेरे दीन को मैंने पहुंचा दिया। उसके बाद हमारे नबी एक ऐलान करते हैं, मेरे सहाबा, मैं इतने साल तुम्हारे दरमियान में जिया, जाने अनजाने में मेरी जबान से, मेरे हाथों से किसी को तकलीफ हुई रहे तो अल्लाह को वास्ते मुझे माफ करो। बोले अल्लाह के नबी मुझे माफ करो।
अगर कोई सजा देना चाहे, ये मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला हाजिर है सजा देने हो, लेकिन आखिरत में नको पकड़ो, अल्लाह के पास मुझे नको पकड़ो। मैं क्या तो भी बोला रहा माफ कर डालो। कौन बोल रही है? कायनात के सरवर कौनैन हमारे नबी रहमतुल लिल आलमीन बोल रही जी बात ये। मजलिस में एक सहाबी थे, उनका नाम अब्दुल्ला इब्ने अतीक था। उठे, ऐ अल्लाह के नबी, आप एक बार मुझे मारे थे, मैं मार कुछ बदला लेता हूँ। उमर बिन खत्ताब उठे, बोले अल्लाह के नबी तुम ना मारने की बात करता इन्हें, तुम्हें हूं बोलो। उमर की तलवार इसकी गर्दन उड़ा को रख डालती है। नहीं नहीं, इसे क्या भी नको बोलो, आओ जी मेरे सामने आओ जी। कब मारा था मैं, हम कब की मारे थे तुम्हें? अच्छा क्या लेक मारे, कोड़ा लेक मारे थे, लाओ जी कोड़ा, लाओ जी कोड़ा दिए, ले भाई मार ले गत पलटे अल्लाह के नबी, मार ले गत पलटे। है अल्लाह के नबी इंसाफ कीजिए, आपके बदन पर उस वक्त मेरे बदन पर चादर नहीं थी, आज आपके बदन पर चादर है, चादर हटाइए, मैं भी वही साच मारता हूं। अल्लाह के नबी परेशान, सहाबा की चीखें निकल गई, बगैर चादर के नंगी पीठ पर मारने की बात कर रहा है ये जालिम आदमी, कैसा आदमी। लोग रोने लगे, नबी चादर हटा दिए और उसके सामने पेश कर दिए, ले भाई मार लेता मार ले। वो सहाबी कोड़ा लेकर हाथ ऊपर उठाए, हाथ कांपने लगा, कोड़ा नीचे गिर गया, नबी से चिमट गए और गर्दन के पास यहाँ नीचे एक ऊंचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहरे नबूवत नाम की एक चीज थी जिस पर एक काला मस्सा था, वो चूमे वो सहाबी और बोले मेरे माँ बाप आप पर फिदा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, फिदा का अबी व उम्मी, ऐ अल्लाह के नबी मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। गज़वे उहुद में आप सफारा के बीच में अपनी छड़ी से मुझे पीछे ढकेले थे, बस इतना करे थे, आपने कभी मुझे नहीं मारा। मैं बहाना बनाया, मैं हदीस सुना था, जो ईमान की हालत में मेरी मोहरे नबूवत को देख ले जहन्नम की आग उसे नहीं छू सकती, मैं मोहरे नबूवत चूमना चाहता था। अल्लाह के नबी ने कहा मैं दुआ करता हूं अल्लाह तेरे पर जहन्नम हराम करे। लेकिन ये हदीस हमारे लिए क्या इबरत रखती। वत्ते बड़े कायनात के पैगंबर आम इंसानों के सामने मैं क्या तो तकलीफ दिया रहा, माफ करो गत बोल रही। हमें हमारे अम्मा से, हमारे भाना से, हमारे भाया से माफी मांगे, क्या तो घंटा बिगड़ता हमारा, क्या तो भी बिगड़ता क्या जी हमारा? मौत आने से पहले अपने घर के माहौल को इस्लामी माहौल बना लो, अल्लाह के वास्ते सुधार लो। कभी नाचाकियों के साथ रिश्तेदारियां तोड़ के दुनिया से नक को जाओ। अल्लाह ताला मौका दिया, आज हमने जीने का मौका दिया, कल सांस रुक जाती, मुर्दे के सामने माफी मांगना चाहे तो भी नहीं माफ करते, नहीं माफ करते। बाज लोग हैं मुर्दा से माफी मांगने वाले, कौन जिंदगी भर इन्हें महर नहीं देता जोरू का, शादी में लिखा डालता, क्या लिखती कि लिख लो इमाम साहब, मैं देता नहीं उन्हें लेती नहीं, लिख लो पचास हजार, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख लिख लो। अब लिख डालता, साल साल पूछती इन्हें, जी मेरा मेहर देव जी, जी मेरा मेहर, ए धींगे ले, कहाँ जाती तू, कहाँ तू जा रही क्या, मैं कहाँ जा रहा हूँ क्या, दे तू ले। हम ठका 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 को बुढ़ा हो जाता, क्या जी अभी तक मेहर दिए नहीं ना जी, दे तू ले। लास्ट को वो बुढ़ी से पहले बुढ़ा चैंट लग जा छोड़ता। मर को खबर में सो गए, अभी खबर में लग जाने से पहले यहाँ जनाजे के डोले में सोए रहा था। अब औरता इसके बंगड़ियाँ फोड़ को गम्मा बेवा हुई ना आगे तू पहले उसे खींच ले आती, कहाँ आती मरद के जनाजे कने बुला ले काक बोलती, बोल तेरे मरद को अजी मैं मेहर बख्शी जी, बख्शी जी मैं तुम ना मेहर। अब वहां आको उसकी जोरू पंप बोलने का इरादा रहता नहीं उसका, जबरदस्ती बुढ़िया बोलने लगाती, बख्शी का ना बोल, बख्शी का ना, अजी मैं बख्शी लो जी तुम ना, जाओ जी आखिरी सफर सलाम अलैकुम जाओ जी मेहर बख्शी जी। जोरू को मरद कने बुला ले काको मैयत कने मेहर बख्शी कती, बेटा मरे तो अम्मा खींच ले काती, दूध बख्शी बेटे मेरे बच्चे मैं मेरा दूध बख्शी। ये दूध बख्शने धया बख्शने हमें रहने का, मेहर बांधने के वास्ते रहने का, बख्शने के वास्ते नहीं। मेहर क्या चीज मालूम तुम ना, मेहर क्या चीज। आज के जमाने में शादी करने के वास्ते जहेज देखती पहले, है क्या करेंगे, नहीं तो नको करेंगे, अगले साल करेंगे। क्या जी तुम्हारे बच्चे की शादी करते नहीं क्या? नहीं मौलवी साहब अभी पवा पो खड़ियाच नहीं, गुड़िया पो रेंग रहा, अभी ढोपरा से लड़ले को फिर रहा, अभी खड़ना उन्हें कब तक आ सिर में के आधे पटनती बाला निकल को गए रहती, अभी खड़ियाच नहीं कहते। लास्ट को देखता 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 बच्चा को ये देखता ये देखता खाली नामा रखता, इसकी नाक लंबी नहीं, इसके हंक्या छोटे हैं, उसके बाला लंबे नहीं, इन्हें गोरी नहीं, अभी गोरी होना, अभी खूबसूरत होना, इन्हें काला डामर उठ ले गया परवाह नहीं, इसकी जोरू बहुत गोरी होना, इसे अभी गोरी होना। अच्छी बात, जाग देखता एक जगह बाबा बुला ले जाग दिखा, बेटे देख ये देख। अब देखते ही वो बेचारी ब्यूटी पार्लर को जा काको मेकअप कर ले, गुड़ी गुड़ी बैठे सरका बैठे रहती, हल्लो देखे सत मल हो जाता उसे देखने सती, बाबा मैं करयात इसे करने का पहले करोगा था, शादी कर डालता बाबा। अब दुल्हन घर को आती, हमाम में जाक मुंह धोले निकल को हमाम से बाहर आती, इन्हें घुरले एक बढ़ जाता उसे, बोलता बाबा मैं जिस लड़की को करो बोले तुम्हें उसकी अम्मा को कर ले गई क्या? नहीं मेरे बेटे, वो बच्ची करया सो कैसी परी परी है सकत थी उन्हें, इन्हें कैसी बुरी बुरी उठ लग गई ना। मेरे बेटे ब्यूटी पार्लर का जादू हमाम में बड़ोले चले गया, असली फिगर सामने आया बेटे, ये बुढ़ी को तू पसंद करया।
ऐसे मिलती सो। लड़की वाले को कभी नामा नहीं रखना, कभी भी रिश्ता देखने गए जगह हजार जगह खा को सौ नामा रखो नहीं आना, लास्ट को ऐसे मिलती सो। कभी भी बच्चों की शादी करने में देरी मत करो, अपने घर के माहौल को। अल्लाह के नबी ने कहा जब बच्चे बालिग हो जाएं, माँ बाप अगर निकाह करने में देरी करते हैं, जितना वो बालिग लड़के गुनाह करेंगे उनके गुनाहों का हिस्सा माँ बाप को अल्लाह देगा, बाद में बच्चों को देगा। अरे बुड्ढा बुड्ढी माँ बाप नमाजा पढ़ ले नेकियां कमाने वाले, तुम ना कहीं खोना जी। तुम्हारा बच्चा बालिग हो गया शादी नहीं करे तो उन्हें करता सो गुनाह अल्लाह तुम ना देता, इसीलिए सही उम्र में शादियां कर डालो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बताकर आखिरी हदीस मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ, मेरा वक्त भी ख़त्म हो गया। आखिरी हदीस क्या, हमारी ज़िंदगी जैसे भी गुजरी हमारी मौत इस्लाम पर आना। वला तमुतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम मत मरो इस हाल में कि तुम मुसलमान होकर मरो। मुसलमान की हालत में मौत आना, अल्लाह को खुश करने की हालत में मौत आना। अगर हमें यहूदियों के तरीके पर चलते हुए मरे, अल्लाह ताला हमना यहूदियों के साथ जगाता। यहूदियों का कल्चर क्या, दाढ़ी मुंडाने का कल्चर। हमारे नौजवान देखो कितने नौजवान के चेहरे पर दाढ़ी नहीं, यहूदियों का कल्चर ये, दाढ़ी को मुंडाना, मुच्छा को बढ़ाना यहूदियों का शेवा। अल्लाह के नबी क्या बोले, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत दाढ़ी को बढ़ाएगी, मूछों को कम करेगी। यहूद दाढ़ी मुंडाएगी, मूछों को बढ़ाएगी। अब तुम ना फैसला करना, क़यामत के दिन हमें उम्मत मोहम्मदिया में उठना क्या यहूदियों में जगना, तुम्हारा फैसला हो। नौजवानों के ऊपर दाढ़ी को बढ़ाओ अल्लाह के वास्ते। पूरे अंबिया का चेहरा ये, हर नबियों का चेहरा दाढ़ी वाला, हर सहाबी का चेहरा दाढ़ी वाला। एक नबी का नाम नहीं बता सकते तुम्हें दाढ़ी मुंडाने वाले, एक सहाबी का नाम नहीं बता सकते दाढ़ी मुंडाने वाले। ये चेहरा जन्नत में जाने वाला चेहरा जी नहीं, मैं हैंडसम दिखने के वास्ते मुंडाता हूं। दुनिया वाले को क्या हैंडसम दिखता है, बेवकूफ। अल्लाह की निगाह में हैंडसम दिख, अल्लाह की निगाह में प्यारा चेहरा ये दाढ़ी वाला चेहरा, ये दाढ़ी वाला चेहरा अल्लाह की निगाह में बड़ा महबूब चेहरा। दाढ़ी रखो, दाढ़ी नहीं रखते हमारे नौजवान। टखने से नीचे कपड़ा, टखने से नीचे कपड़ा पहनने वाले पर अल्लाह की लानत उतरती, याद रखो, रहमत अल्लाह की नहीं उतरती। हमारे नौजवानों को चाहिए कि टखने से ऊपर कपड़ा पहने, अपना चेहरा, अपना शियार इस्लामी शियार बनाएं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीफ अल्लाह कुरान में करता। मेरा यूसुफ एक कमरे से निकल को दूसरे कमरे में गया, उसे देखने वाली मिस्र की कनीजाएं फल काटने की जगह अंगलियां काट डाली। वो हसीन थे यूसुफ, कैसा थे, दाढ़ी मुंडा को नहीं थे, दाढ़ी रखो खूबसूरत थे। आज हमें कहीं को दाढ़ियां मुंडारी, हमें कहीं जो दाढ़ियां मुंडारी, अगर दाढ़ी मुंडे मरे अल्लाह दाढ़ी मुंडों में उठाएंगा, तुम ना याद रखो, दाढ़ी मुंडों में उठाएंगा। दाढ़ी रखो मरे, दाढ़ी रखने वाले सहाबा पैगंबर सिद्दीकीन शुहदा में अल्लाह जगाएगा।
जन्नत में कौन कौन जाना चाहती हैं जरा हाथ उठाओ, देख तुम ही। माशाअल्लाह, तुम ना नको क्या जी जन्नत? हजरत हाथ उठाओ साहब। हाँ अभी ओ पीछे वाले हाथ उठाओ, अल्लाह के फरिश्ते देख रही, मैंने देखे क्या हुआ, अल्लाह के फरिश्ते जाग बोल, तुम ना किसे किसे होना सब जन्नत, माशाअल्लाह सब जनक होना जन्नत। अब नीचे करो, जन्नत हाथ उठाए तो नहीं मिलती, हाथ उठाए तो जन्नत नहीं मिलती। जन्नत में जाने, जन्नत में जाने जैसे कामा करे तो जन्नत मिलती। अब जन्नत में जाने जैसे कामा करती क्या भाई? जरा इंशाअल्लाह तुम्हें हाथ उठाने ना जी, उठाओ जी, माशाअल्लाह। अब जन्नत में जाने जैसे कामा करती हैं सभी जने, दाढ़ी रखना, तौहीद पर चलना, नमाज की पाबंदी करना, एक दूसरे से बात नहीं छोड़ना, मिलजुल कर मोहब्बत से रहना, टखने से ऊपर कपड़ा पहनना, और नौजवाना डुक्कुर कटिंग नहीं करना, नौजवाना खिंजीर की कटिंग नहीं करना। हमारे नौजवानों को एक लंबी बीमारी आ गई आजकल, वो कोसा मेरा बेटा निकाला की फैशन, आजू बाजू तांबे का हांडा छिले सर का छिल्ले छोड़ता है इन्हें, सिर ऊपर आजू बाजू हांडा, ऊपर चारे का बिंडा, सिर के ऊपर चारे का बिंडा ढोलक जा रहा है ना कान तो भी वैसी कटिंग हमारे नौजवानों की, आजू बाजू पूरा छिल्ले को आई हाँ सिर रिच नहीं करना उसका, वैसा चमड़ी दिखते रहती, वैसा छिल्ले ऊपर करने का चारे का बिंडा रख ले जाते रहते। कौन जी सिखाया तुम ना ये, कहीं कुछ होना तुम ना ये, अल्लाह के वास्ते इसे डुक्कुर कटिंग कहती, इसे खिंजीर कटिंग कहती, ऐसे कटिंगों से नबी मना करे। एक सहाबी रसूल थे, उनका नाम खुरैम अल असदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु था। लंबे बाला रखे थे उन्होंने, यहाँ तका गर्दन तका, और उनका कपड़ा टखने से नीचे था। नबी बोले खुरैम असदी क्या अच्छे आदमी, अगर इनके अंदर दो चीजें दूर हो जाएं बड़े प्यारे आदमी, एक उनका कपड़ा टखने से ऊपर हो जाए, दूसरा उनके बाल इतने लंबे नहीं रहना, जरा गिरदा कटिंग रहे तो बड़े अच्छे आदमी। डायरेक्ट नहीं बोले नबी, इनडायरेक्ट बोले, दूसरे के जरिए बोले। वो दूसरे आदमी आको इनको बोले खुरैम अल असदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, देखो भाई अल्लाह के नबी तुम ना मोहब्बत करती पसंद करती, लेकिन तुम्हारे अंदर ये दो कमियां हैं कते, तुम्हें दूर कर लिया तो अल्लाह के नबी की निगाह में बेहतरीन आदमी कहते तुम्हें। ये सुनते ही खुरैम अल असदी अपनी जिंदगी में कभी टखने से नीचे कपड़ा नहीं पहने उन्होंने, कभी लंबे बाल नहीं रखे उन्होंने, गिरदा कटिंग कर ले छोड़े। मैं चाहता हूं हमारे नौजवान हदीस रसूल सुने तो ऐसा सुधरना, ऐसा सुधरना, छोड़ डालना वो फैशन, छोड़ डालना वो बुराई। क्यों? मेरा बयान कल क़यामत के दिन हुज्जत बनकर क़यामत के दिन अल्लाह तुम्हारे सामने पेश करेगा। एक डराने वाला बल्लारी से आया था, तुम ना हदीस रसूल सुना को डराया था, इधर से सुन को उधर से कई उड़ाए तुम्हें, कई कमल करे नहीं। जन्नत में जाने की तमन्ना में हाथा तो उठाए, लेकिन जन्नत में जाने के वास्ते इस पर अमल क्यों नहीं करे, अल्लाह पूछेगा। इसके वास्ते अल्लाह के वास्ते, अल्लाह की दीन के वास्ते, जन्नत में जाने के वास्ते शरीयत को फॉलो करो, अपने घर को इस्लामी माहौल बनाओ।
बस मैं इसी पर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ, इलाहल आलमीन हमारे Nandyal शहर पर तेरी रहमतें बरकतें नाजिल फरमा। अल्लाह हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। अल्लाह हमने बहुत सारी बुराइयां की हैं, हमारी मौत आने से पहले हमारे सारे गुनाहों को तुम मग़फ़िरत से बख्श दे। अय अल्लाह हमारी माँ बेटी बहन को पर्दे की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा। हमारे नौजवान लड़के और लड़कियों को शैतान के हर फितनों से उनकी हिफाजत फरमा। अय परवरदिगार हम में से जितने कर्ज़दार बैठे हैं, ऐ इलाहल आलमीन तेरी शान बड़ी शौकत वाली है, तेरी कुदरत से तमाम लोगों के कर्ज़ों का बंदोबस्त फरमा दे। हम में से जितने भी बीमार हाल हैं, अल्लाह तू सारे तबीबों का सबसे बड़ा तबीब है, तेरे हाथ में सारी शिफाए कुल्ली है। अल्लाह तमाम मरीजों को शिफाए कुल्ली अता फरमा, सेहत व आफियत वाली ज़िंदगी अता फरमा। अय अल्लाह हम में से जितने भी यहाँ परेशान बैठे हैं, जिन जिन की जो जो परेशानियां हैं, अल्लाह तू हर एक के दिलों का भेद जानता है। अल्लाह हमारा मुश्किल कुशा तू अकेला रब्बुल आलमीन है, तेरे सिवा ना कोई हमारा मुश्किल कुशा है, ना कोई पीर है, ना कोई दाता है, ना कोई वली है, ना कोई ख्वाजा है। अल्लाह तू अकेला हमारा मुश्किल कुशा है। यहाँ महफिल में मेरी आवाज़ सुनने वाली औरतें हो, मर्द हजरात हो, जिन जिन के जो जो परेशानियां हैं, मेरे मालिकुल मुल्क तमाम लोगों की परेशानियों को तो दूर फरमा दे। अल्लाह खुशहाल जिंदगी नसीब फरमा, ईमान वाली जिंदगी नसीब फरमा, अमन और सुकून वाली जिंदगी नसीब फरमा, इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा। अय अल्लाह मरते वक्त हमारी जबान पर कलमा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह नसीब फरमा। नमाज की हालत में, रोजे की हालत में, सजदे की हालत में खातिमा बिल खैर अता फरमा। अय अल्लाह मरने के बाद खबर में हमारी निगाह को हद्दे निगाह तक कुशादा कर दे। मुनकिर और नकीर के सवाल के जवाब तेरी कुदरत कामिला से देने की तौफीक अता फरमा। सवाल जवाब के वक्त हमारे ईमान की साबित कदमी हमें नसीब फरमा। अय अल्लाह जन्नत का बिछौना, जन्नत का लिबास हमारी खबर में जन्नत की खिड़की तेरी कुदरत से नसीब फरमा। अय अल्लाह आला इल्लियीन में हमारी रूहों को जगह नसीब फरमा। हमारे माँ बाप रिश्तेदार जो भी तौहीद परस्त मर के तेरे घर के मेहमान बने हैं, अल्लाह उन लोगों के खबरों में करवट करवट जन्नत की खिड़की अता फरमा। उनके उनको अजाब खबर से महफूज कर दे। ऐ अल्लाह क़यामत में जब जगा तो दाएं हाथ में नामा आमाल लेकर तेरे अर्श के दाएं जानिब खड़ने वाले नबियों सिद्दीकों शहीदों में हमारा शुमार फरमा दे। अल्लाह तेरे अर्श के साये के सिवा कहीं कोई साया नहीं रहेगा। अल्लाह तेरी रहमत के साये में हम हकीरों फ़कीरों को तेरी जगह नसीब फरमा, तेरे अर्श का साया नसीब फरमा। अय परवरदिगारा तेरे नबी के हाथों हौज़े कौसर का पानी नसीब फरमा, तेरे नबी की शिफात कुबरा तेरे रहमो करम से हमें अता फरमा। अय अल्लाह क़यामत के दिन हमको हमारे ख़ानदान वालों के सामने जलील और रुसवा होने से बचा ले मेरे मौला।
अल्लाह पुलसिरात के ऊपर से बिजली के तरह पार करने वालों में, पार करने वाली जमात में आए अल्लाह हमारा शुमार फरमा। आए अल्लाह जन्नत में जन्नतुल फिरदौस तेरे रहमो करम से, तेरे फजलो करम से हमें नसीब फरमा। जन्नतुल फिरदौस में तेरा दीदार, तुझे देखना आए अल्लाह, तुझे देखने की नेमत आए अल्लाह हमें नसीब फरमा। हमको हमारे ख़ानदान के साथ जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमा। जितने भी यहाँ बैठे हैं, जिन जिन की जो जो नेक ख्वाहिशात हैं, कोई हज करना चाहता है, कोई उम्रा करना चाहता है, कोई अपने बच्चों का नेक जोड़ा करना चाहता है, ऐ अल्लाह तमाम लोगों की नेक अरमानों को तो पूरा फरमा दे। अल्लाह हम तमाम को दुनिया में आखिरत में तेरी खुशनुदी नसीब फरमा। कही सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन।